Acute Eustachian tube dysfunction. Sound जो है इधर से ट्रैवल करके सीधा कान के पर्दा में लग के मिडिल ईयर में छोटा तीन बोन है, उसके रास्ता ट्रैवल करके सीधा अंदर के कान पहुंचेगा, वहाँ से सीधा वो ब्रेन जाएगा। तो ये मिडिल ईयर में जो है इधर दो पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। एक हुआ उसमें तीन छोटा जो बोन्स है वो नॉर्मल होना चाहिए। सेकेंड पॉइंट ये है कि ये मिडिल ईयर में हवा का प्रेजेंस होना चाहिए, नॉर्मल एयर होना चाहिए। ये एयर उधर पहुँचता कैसा है? नाक के रास्ते, नाक के सबसे पीछे उधर उधर से एक ट्यूब स्टार्ट होता है, नाक के सबसे पीछे से ये मिडिल ईयर कनेक्ट करने के लिए ये ट्यूब, इसका नाम है Eustachian tube. जब ये काम नहीं करता तो मिडिल ईयर में उसका असर होता है। इसका नॉर्मल फंक्शन, Eustachian tube का नॉर्मल तीन फंक्शन है। एक फंक्शन है कि बाहर का प्रेशर और अंदर कान का प्रेशर इक्वलाइज करने के लिए, साथ साथ में बाहर जितना ऑक्सीजन है उतना ही ऑक्सीजन ये मिडिल ईयर में भी होना चाहिए, मतलब वेंटिलेशन नॉर्मल करने के लिए। दूसरा, नाक के पीछे जो भी मैल है, कुछ भी सेक्रीशन है, वो कान के अंदर जाना नहीं देगा, मतलब प्रोटेक्शन। थर्ड, कान के अंदर कुछ पानी जम गया तो वो सब ये ट्यूब के रास्ता नाक के पीछे वापस ढकल देगा वो, मतलब ड्रेनेज। तो ये इसका तीन फंक्शन हुआ। अगर जो ये ट्यूब फंक्शन नहीं किया तो ये तीन फंक्शन नहीं होगा। तब जब जुकाम हो जाता है तो ये ये ट्यूब नॉर्मली फंक्शन नहीं करता है, ये ट्यूब में इन्फ्लेमेशन हो जाता है। तो कॉमन कॉज क्या है? जुकाम है, अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन। तो पेशेंट का कंप्लेन रहेगा कि वो बोलेंगे जुकाम है, उसके साथ साथ में अभी दो तीन दिन में कान बंद जैसा लग रहा है और कान में कभी कभी दर्द कर रहा है, कान के अंदर दर्द है और इधर एंगल में इधर दर्द है, और ये जो दर्द है इधर से नीचे जा रहा है। जब स्नीजिंग करते हैं और खांसी करते हैं ये दर्द बढ़ जाता है और कभी-कभी रात में भी दर्द होता है। और तीसरा कंप्लेन है बोलते हैं ये, ये है कि कम सुनता है, माइल्ड हियरिंग लॉस। ये हुआ नॉर्मल पेशेंट कंप्लेंट। जब हम एग्जामिन करेंगे, कान के अंदर कैमरा डाल के देखेंगे तो कान का पर्दा जो है तो ऑलमोस्ट नॉर्मल ही दिखेगा। तो हम बोलेंगे कि आप काम करो, नाक बंद करो, मुंह बंद करके सांस बाहर करो, ऐसा। तो कान खुलेगा। अगर जो उसका लेफ्ट कान Eustachian tube dysfunction है तो वो बताएगा ये करने के बाद कि राइट खुल गया, लेफ्ट धीरे खुल रहा है, नहीं तो नहीं खुल रहा है। तो हम नाक में ड्रॉप्स डालेंगे, दो तीन ड्रॉप इधर, दो तीन ड्रॉप इधर करके उसको बोलेंगे अच्छा से दो तीन बार सांस ले लो। उसके बाद ये वैलसल्वा रिपीट करने के लिए तो बोलेगा अभी ये लेफ्ट का कान भी खुल रहा है, तो आपका डायग्नोसिस हो गया। ये मशीन रख के भी डायग्नोस कर सकते हैं, कान के अंदर कितना प्रेशर है करके भी डायग्नोस कर सकते हैं, मतलब टिम्पैनोमेट्री कर सकते हैं। बट नॉर्मली इसका यूज़ नहीं आता, तो अगर जो पेशेंट इंसिस्ट करते हैं तो चाहिए तो कर सकते हैं, नहीं तो सिर्फ डायरेक्टली treatment स्टार्ट कर सकते हैं। अगर जो ये टिम्पैनोमेट्री किया, प्रेशर टेस्ट किया, तो नॉर्मल इसका ऐसा दिखेगा, A type mountain type curve, सीधा स्ट्रेट लाइन है वो सेंटर में रहेगा। अगर जो उसको Eustachian tube dysfunction है और तकरीबन 20-30% से ज़्यादा डिसफंक्शन है तो ग्राफ सेंटर से लेफ्ट शिफ्ट हो जाएगा, लेफ्ट शिफ्ट हो जाएगा। ये हुआ टाइप सी को। इसका treatment है, इसका कॉज क्या है? अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन। तो treatment upper respiratory tract infection treat करो तो ये Eustachian tube अपने आप ठीक हो जाएगा। तो ड्रॉप्स, नाक के ड्रॉप्स डालना चाहिए, तीन ड्रॉप्स तीन टाइम, सुबह में, दोपहर में, रात में, तीन नहीं तो पाँच दिन तक। साथ में आ, कान का दर्द के लिए पेन किलर दे सकते हैं और स्टीम इनहेलेशन भी एडवाइस कर सकते हैं। स्टीम इनहेलेशन में उसमें कार्बोल प्लस डाल सकते हैं, प्लेन स्टीम इनहेलेशन ले सकते हैं, तुलसी का लीव्स डाल सकते हैं, विक्स डाल सकते हैं और कार्बोल प्लस डाल सकते हैं। सब ढेर सारा है। प्लेन स्टिमुलेशन लेंगे तो भी चलेगा। स्टिमुलेशन लेने के बाद हल्का सा कान थोड़ा ब्लो आउट करो, ऐसा जो भी मैल है वो बाहर निकलने के लिए। ज़्यादा फोर्सफुली मत करना, फोर्सफुली ब्लो आउट करेंगे तो कान दर्द बढ़ जाएगा। और च्युइंगम यूज़ करते हैं, अगर जो पेशेंट पाँच साल से ज़्यादा है और च्युइंगम यूज़ करने के बाद बोल लो कि स्पीड करो, स्वॉलो नहीं करने का। और अगर जो मरीज़ सिवियर एलर्जिक राइनाइटिस का मरीज़ है तो एंटीहिस्टामिन का सात दिन का कोर्स भी देना चाहिए। और वैल्सुलर मैनवर डेली सुबह में और रात में पाँच दिन के लिए करें, पाँच सात दिन के लिए करेंगे तो बेहतर है। जैसे ये कैसा करना है मैंने बताया था, नाक बंद करना है, मुंह बंद करना है, ब्लो आउट करना है। अगर जो पाँच दिन में कान इक्वली दोनों खुल गया तब वैल्सुलर मैनवर स्टॉप मत करो और तीन दिन एक्स्ट्रा नॉर्मल होने के बाद तीन चार दिन एक्स्ट्रा कर लेना। बच्चों में ये करना डिफिकल्ट है, वो समझेंगे नहीं, इसलिए सिंपल ब्लोइंग द बैलून भी चलेगा। तो जब नॉर्मल हो गया उसके बाद भी तीन चार दिन तक बैलून ब्लो करने के लिए एडवाइस करो। ये हुआ एक्यूट Eustachian tube dysfunction. नमस्ते।